Good morning, welcome to Steno Helpline. Steno Helpline में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रीवियस ईयर डिक्टेशन आरपीएससी के। इसके और भी डिक्टेशन है जो टाइम टू टाइम अपडेट किए जाएंगे, बट एक डिक्टेशन आपको 800 प्लस वर्ड्स के मिलेंगे। uh, हमने 200 वर्ड्स इसमें जोड़ा है ताकि 100 शब्द प्रति मिनट करंट एग्ज़ाम के हिसाब से सेट किया जा सके, 100 word per minute and stop and comma के साथ। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसकी आउटलाइंस एंड पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं Steno Helpline, या फिर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि आपको ज्वाइन करना है तो हम आपको वहाँ पे रिप्लाई कर देंगे लिंक के साथ। और यदि आप हैप्पी स्टेनो के मेंबर हैं तो इसकी प्रैक्टिस आप हमारे वेबसाइट पे कर सकते हैं ताकि आप अपना एग्जैक्ट एरर देख पाएँ कि क्या गलतियाँ हुई हैं। सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। किसी काम को व्यवस्था के साथ किया जाए तो उसमें कोई भी परेशानी नहीं होती। स्टॉप। यदि हमारे कामों में व्यवस्था की थोड़ी सी भी त्रुटि हो जाए कॉमा तो हमारे काम बिगड़ जाते हैं और हम उन्नति नहीं कर सकते हैं। स्टॉप। पैरा। सभी बड़ी बड़ी संस्थाएं नियमानुसार ही चल रही हैं। स्टॉप। बिना नियम और अनुशासन के न तो कोई व्यवसाय चल सकता है और न सामाजिक उन्नति ही की जा सकती है। स्टॉप। क्या व्यापारी और क्या नेता कॉमा सभी को नियम पूर्वक कार्य करने से ही सफलता प्राप्त होती है। स्टॉप। व्यवसाय में तो विशेष तौर पर नियम तथा व्यवस्था अत्यंत आवश्यक है। स्टॉप। बिना किसी दक्ष प्रबंधक के कॉमा और अनियमितता दूर किए बिना व्यवसाय में सफलता प्राप्त कर पाना असंभव है। स्टॉप। पैरा। किसी भी बड़े कारखाने को देख लीजिए कॉमा नियमपूर्वक काम कर पाने से ही वह उन्नति हो सकता है। स्टॉप। यदि नियम में थोड़ी सी भी गड़बड़ी हो जाए तो सारा व्यवसाय ही चौपट हो जाए। स्टॉप। यही नहीं कॉमा कोई भी और कितना ही जटिल व्यवसाय हो कॉमा व्यवस्था से ही सुचारू रूप से चल सकता है। स्टॉप। कई अव्यवस्थित व्यक्ति यह सोचते हैं कि मुख्य लक्ष्य की ओर देखना ही आवश्यक है। स्टॉप। संबंधित बातों की विशेष व्यवस्था करने की आवश्यकता नहीं कॉमा परंतु वास्तविकता यह है कि लक्ष्य से संबंधित छोटी छोटी बातों की व्यवस्था परमावश्यक है। स्टॉप। जो व्यक्ति छोटी छोटी बातों को ध्यान में नहीं रखता कॉमा उससे यह आशा कैसे की जा सकती है कि वह बड़ी एवं जटिल बातों को संभाल लेगा। स्टॉप। यदि छोटी छोटी बातों की ओर ध्यान न दिया जाए तो सारा व्यवसाय ही चौपट हो जाए। स्टॉप पैरा। यदि व्यवस्था न की जाए तो व्यक्तियों का बहुत सा समय और धन नष्ट हो जाए। स्टॉप। उचित व्यवस्था करके ही शक्ति और समय की बचत की जा सकती है। नियम पर चलते रहने से समय और शक्ति दोनों की बचत होती है। स्टॉप। नियमित व्यक्ति अपनी वस्तुओं को इधर उधर नहीं फेंकते कॉमा बल्कि एक नियत स्थान पर रखते हैं कॉमा जिससे उन्हें ढूँढने में समय या शक्ति नष्ट नहीं करनी पड़ती। स्टॉप। इस प्रकार उनकी शक्ति और समय अन्य लाभप्रद कार्यों में लगते हैं। स्टॉप पैरा। नियम पालन करते अर्थात व्यवस्था में रहने से ऐसी बुद्धि स्फुटित होती है कॉमा जिसकी सहायता से बड़े से बड़े काम बहुत आसानी से हो सकते हैं। स्टॉप। व्यवस्था के कारण नियमित व्यक्ति थोड़े समय में इतना अधिक काम कर लेता है कि लोगों को आश्चर्य होने लगता है। स्टॉप। व्यवस्थित होने के कारण उसे सफलता ही सफलता मिलती जाती है। स्टॉप। जबकि अनियमित व्यक्ति असफल ही होता है। स्टॉप। अतः यह आवश्यक है कि नियमों का पालन दृढ़तापूर्वक किया जाए कॉमा तब उद्देश्य पूर्ण हो सकता है, अन्यथा नहीं। स्टॉप पैरा। समाज की उन्नति भी नियम और अनुशासन पर ही आश्रित है। स्टॉप। यदि नियमों के क्रम को समाप्त कर दिया जाए कॉमा तो उन्नति रुक जाएगी। स्टॉप। क्या साहित्य कॉमा क्या समाज और क्या धर्म कॉमा सभी की उन्नति नियमों का कड़ाई के साथ पालन करने के कारण ही हो सकती है। स्टॉप।
जिस साहित्य कॉमा समाज और जिस धर्म के नियमों का पालन दृढ़ता से नहीं हो सका कॉमा वह साहित्य समाज और धर्म नष्ट हो गया। स्टॉप। केवल दस अंकों की व्यवस्था के आधार पर ही गणित में आशातीत उन्नति प्राप्त की जा सकती है। स्टॉप पैरा। वर्तमान समय की बड़ी से बड़ी मशीनें व्यवस्था के कारण ही सफलतापूर्वक काम कर रहे हैं। स्टॉप। उनकी व्यवस्था के कुछ आधारभूत नियम हैं। स्टॉप। उन्हीं के अनुसार वे अपना कार्य कर रही हैं। स्टॉप। यदि उनके नियम अथवा व्यवस्था में थोड़ी सी भी कमी की जाए या ढील दे दी जाए कॉमा तो वे मशीनें काम करना बंद कर दें और सब बेकार ही पड़ी रह जाएं। स्टॉप पैरा। नियम द्वारा कठिन से कठिन एवं पेचीदा काम भी सरल हो जाता है। स्टॉप। आकाश के तारे तथा अन्य ग्रह कितनी व्यवस्था से और नियम पूर्वक अपने अपने मार्ग पर चल रहे हैं। स्टॉप। इनमें तनिक सी भी गड़बड़ी नहीं हो पाती। स्टॉप। यदि हो जाए तो सारे संसार में प्रलय हो जाए और संसार समाप्त हो जाए। स्टॉप। वैज्ञानिक लोग संसार के असंख्य पदार्थों को दूरबीन की सहायता से देखते रहते हैं और आवश्यकता के समय वे उनके बारे में सब कुछ बता देते हैं। स्टॉप। ऐसा इसलिए संभव हो पाता है कि वैज्ञानिक उन पदार्थों का अध्ययन करते समय उनके नियमों का भी अध्ययन करते हैं। स्टॉप। तब ही उनके बारे में सब कुछ बता देते हैं। स्टॉप। हम धर्म कॉमा राजनीति कॉमा व्यापार कॉमा शिक्षा कॉमा यात्रा और सरकार आदि की बातें करते हैं कॉमा पर क्या हम यह भी जानते हैं कि इन बातों के बारे में हमने ज्ञान कैसे प्राप्त किया और उसे नियमबद्ध करके पुस्तकों में लिपिबद्ध किया। स्टॉप। इन सब के लिए नियमानुसार कार्य करना अपेक्षित रहा है। स्टॉप पैरा। सफलता प्राप्त करने के लिए नियम पालन करने की अत्यंत आवश्यकता है। स्टॉप। नियमों ने ही समाज कॉमा देश कॉमा राष्ट्र एवं संसार के लोगों को एक सूत्र में बांध रखा है। स्टॉप। यद्यपि हमारे विचार कॉमा स्वार्थ तथा उद्देश्य भिन्न भिन्न है। स्टॉप। इसमें कोई संदेह नहीं कि संसार में ऐसे व्यक्ति भी हैं कॉमा जो किसी नियम कॉमा व्यवस्था अथवा अनुशासन को नहीं मानते। स्टॉप। कुछ लोग नियमों के आधार पर समाज को एकता के सूत्र में बाँध देते हैं। स्टॉप पैरा। आज हमारे समाज को मजबूत बनाने में साहित्य का सबसे बड़ा योगदान है। स्टॉप। क्योंकि जब समाज में गलत कार्य होने लगते हैं कॉमा तो साहित्य ही हमको सही रास्ता दिखाते हैं। स्टॉप। साहित्य के माध्यम से कई ऐसे महान पुरुषों के बारे में हमको पढ़ने को मिलता है कॉमा जिन्होंने इस समाज को मजबूत करने के लिए अपना पूरा जीवन लगा दिया और यह उन्होंने सिर्फ समाज के लिए किया। स्टॉप। क्योंकि जब तक समाज सही रास्ते पर नहीं चलेगा कॉमा तब तक लोग भी सही रास्ते पर नहीं चलेंगे। स्टॉप। समाज ही लोगों को संस्कृति के बंधन में बांधता है और हम उस बंधन में बंधकर अच्छे कार्य करते रहते हैं। स्टॉप। जब साहित्यकार के द्वारा किसी महापुरुष के बारे में लिखा हुआ साहित्य हम पढ़ते हैं तो हमें गर्व होता है कि हम भी उसी देश में जन्मे हैं कॉमा जिस देश में ऐसे महापुरुषों ने जन्म लिया है। स्टॉप पैरा। बचपन से ही हमारे जीवन में समाज और साहित्य का बड़ा ही महत्व है। स्टॉप। क्योंकि जब हम स्कूल में पढ़ने के लिए जाते हैं कॉमा तो हमको कई साहित्यकारों की लिखी हुई किताबों को पढ़ना पड़ता है और उन साहित्य के माध्यम से हमको अच्छी अच्छी सीख मिलती है कॉमा जिसे हम सीख कर हमारा और हमारे अच्छे समाज का निर्माण करते हैं। स्टॉप। जो हम सीखते हैं उसी से हमारा भविष्य बनता है। स्टॉप। अगर हमारी ज़िंदगी में हमें आगे बढ़ना है कॉमा तो अच्छे लोगों के बारे में पढ़ना चाहिए। स्टॉप। समाप्त। डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब कम टू द पॉइंट, बिल्कुल भी समय ना वेस्ट करते हुए आप five minute, exact five minute, five minute से ज़्यादा नहीं और कम भी नहीं, फाइव मिनट आप इसे पढ़िए और पढ़ने के बाद ट्रांसलेट करिए। ट्रांसलेट अगर आपके पास वेबसाइट नहीं है, मेंबर नहीं है, तो आप एम एस वर्ड पे टाइप करिए और टाइप करने के बाद पीडीएफ से मैच कर लीजिए, ठीक है। और यदि आप मेंबर हैं तो वेबसाइट पे टाइप करके अपना रिजल्ट देखिए। और हाँ, यहाँ पे आपको यहाँ पे जीरो जीरो डैश करके होगा, यहाँ पे ऐसी बुद्धि, यहाँ पे जीरो जीरो है, यहाँ पे स्फुटित है, तो हमने सोचा था बाद में इसको टाइप करेंगे बट रह गया। तो आप यहाँ पे हमने बोल भी दिया था स्फुटित होती है, बट पीडीएफ में आपको नहीं मिलेगा, तो आप उसे ध्यान दीजिएगा क्योंकि एक एक वर्ड बहुत मायने रखता है। गलतियाँ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ध्यान से टाइप करिएगा। आप ये समझिए कि बस ये आपका एग्ज़ाम ही है और आप अपनी मिस्टेक को एनालिसिस करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then अपना ख्याल रखिए और हाँ, लाइक कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।